And UP police and CRF, Agniveer या एमपी पुलिस, सभी प्रकार के जो होने वाले एग्जाम हैं उनके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं जीके एंड जीकेएस, और कुछ आपको इसमें साइंस के क्वेश्चन भी देखने को मिलने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर से बने रहें। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करके जरूर से आपको जाना है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। अगर आपको इस प्रकार के प्रश्नों का उत्तर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में उसका उत्तर बता सकते हैं। अगर नहीं पता है तो बस वीडियो को अंत तक देखते रहिए, हम आपको हर क्वेश्चन का रिलेटेड क्वेश्चन सही वाला इसको बताने वाले हैं उसी प्रश्न के उत्तर में। ठीक है, तो पहला प्रश्न लिखा है, मैग्नीजाइटिस योग किसको प्रभावित करता है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है वक्र, दूसरा है यकृत, तीसरा है हृदय और चौथा है मस्तिष्क। चार ऑप्शन आपके सामने हर एक क्वेश्चन को देखने को मिलने वाले हैं। तो उत्तर अगर पता है तो कमेंट बॉक्स में आपको जरूर से यहाँ पे बताना है। इस प्रश्न के उत्तर की अगर हम बात करें तो आंसर शो करेंगे तो हमें पता चलेगा ऑप्शन नंबर डी मस्तिष्क हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अगर इस क्वेश्चन की हम डिटेल की बात करें, यानी कि इस क्वेश्चन में और क्या क्या है, इससे किससे रिलेटेड हमारे क्वेश्चन बन सकते हैं, वो भी हम आपको बता। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि वेरी इंपॉर्टेंट एवं महत्वपूर्ण है। इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इस क्वेश्चन को SSC MTS and UP police में पूछा जा चुका है 2018 और 2019 के बैच के अंदर। तो दूसरा क्वेश्चन है, सौर सेल को बनने में किस तत्व का प्रयोग होता है? पहला ऑप्शन है मैग्नीशियम, दूसरा है सोडियम और तीसरा है कैल्शियम और डी है सिलिकॉन। सही उत्तर अगर आपको बताना है तो कमेंट बॉक्स में आपको इसको पुट करना पड़ेगा। अगर इसमें हम उत्तर की बात करें तो ऑप्शन नंबर हमारा डी सिलिकॉन सही उत्तर हो जाएगा, जो कि हम सभी को पता है कि क्वेश्चन आ चुका है, इसलिए इंपॉर्टेंट, इसको नोट आप जरूर से कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे ऑप्शन नंबर डी हजामत का सीधा कौन सा है, हजामत का सीसा कौन सा होता है, वो आपको यहाँ पे बताना है। पहले तो आपको हजामत का मतलब पता होना चाहिए, तभी आपको इस प्रकार के क्वेश्चन को राइट कर पाएंगे। तो उत्तर फर्स्ट की बात करें तो उत्तल, दूसरा अवतल या समतल या परवलीय। ठीक है, सही उत्तर अगर आप बताना चाहते हैं तो शो करेंगे तो ऑप्शन नंबर हमारा बी यानी कि अवतल हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट, एक महत्वपूर्ण प्रश्न था जो कि हमने आपको कुछ इंपॉर्टेंट है जो कंप्लीट कराने का वादा किया है तो कराएंगे भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है। लिखा, टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है?
तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट की बात करें तो सफ़ेद सीमेंट का, या फिर सफ़ेद लेड का, या फिर जिंक ऑक्साइड का, या फिर प्लास्टर ऑफ पेरिस का। सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन यूपी पुलिस हो या MTS हो, दोनों को बेस GK GS की तरफ से एक ही होता है। तो इसका प्रश्न आपको इसी प्रकार से देखने को मिलने वाले हैं। तो अगर उत्तर करेंगे तो हमारा ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा, प्लास्टर ऑफ पेरिस सही उत्तर इस प्रश्न का हो जाएगा। देखिए इस सभी क्वेश्चन जो हम आप इस वीडियो में सीख रहे हैं वो सभी क्वेश्चन पेपर में आ चुके हैं, यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, बार बार पूछे जाते हैं, इसलिए हम आपको करा रहे हैं। अगर चैनल को आप सब्सक्राइब करते हैं तो रोज़ इस चैनल पे आपको मैथ्स से रिलेटेड, जीके से रिलेटेड, जीके और जीकेएस और रीजनिंग और हिंदी और इंग्लिश सभी का कोर्स यहाँ पे कंप्लीट कराया जाता है मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चनों के साथ। तो सभी क्वेश्चन पर विजिट एक बार जरूर से करें। पांचवा क्वेश्चन आपके सामने आ गया है जिसमें लिखा है किस जिले में मोहनजोदड़ो स्थित है? लरकाना या मोंटगोमरी या सिंध या उधमपुर। सही उत्तर की बात करें तो हमारा लरकाना सही उत्तर, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही उत्तर आ जाएगा इस प्रश्न का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि और भी महत्वपूर्ण होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन छठवां हमारा इंपॉर्टेंट नहीं था, इसलिए हम डायरेक्ट सातवें पर आ चुके हैं, जो कि आपके सामने भारत के महान पुरुष के बारे में पूछा गया है। लिखा है हम भारत का लोह पुरुष किसे कहते हैं या किसको कहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है, आप सभी को 80% बच्चों को इस क्वेश्चन को आंसर आता होता तो इस प्रश्न का उत्तर आप जरूर से कमेंट बताएंगे, क्योंकि हमें पता है सभी बच्चों को इस प्रश्न का आता है उत्तर। अगर बात करें तो हमारा option number D Sardar Vallabh Bhai Patel, यहाँ पर शॉर्ट में लिख दिया गया है सरदार पटेल सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का। वेरी इंपॉर्टेंट एवं महत्वपूर्ण, बार बार पूछा जाता है, इसलिए हमने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सीरीज में इसको ले लिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नो क्वेश्चन थोड़ा लंबा होने वाला है इसलिए हम आपको पूरा पढ़ेंगे, क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक जरूर से पढ़ें। लिखा है नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने के बाद आंदोलन, आगे लिखा है आंदोलन के नेता के रूप में किसका स्थान लिया गया है। यानी कि क्वेश्चन की हम बात करें कि नमक सत्याग्रह जो आंदोलन चल रहा था तो उसमें गांधी जी ने चलाया था, तो गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया था। तो गांधी जी को गिरफ्तार करने के पश्चात आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए नेता के रूप में किसको चुना गया था वो यहाँ पे आपको बताना है। अगर उत्तर की हम बात करें तो ऑप्शन नंबर हमारा ए अब्बास तेरवस्ती सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का। वेरी इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण प्रश्न, I hope कि आपने देखा होगा और समझा भी होंगे। जितने भी क्वेश्चन कराए हैं वो सभी के सभी SSC GD हो, SSC MTS हो, UP police हो, MP police हो, सभी में पूछे जा चुके हैं। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करके जाएं। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के साथ। तो वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर से कर दें। जय हिंद।